आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं विद्युत चुम्बकीय प्रेरण से आप क्या समझते हो। क्लियर है साथियों? हेडिंग मैंने डाल ली है, पहले से ही पूरा लिख लिया है क्योंकि कम टाइम में आपको अच्छे से समझा सकूं और अच्छे से स्क्रीनशॉट लेवा सकूं और यहीं पर याद करवा सकूं। क्लियर है साथियों? तो बिना टाइम वेस्ट किए हम पहले देखते हैं क्या चुम्बकीय जो विद्युत चुम्बकीय प्रेरण प्रेरण है उसकी हेडिंग इस तरह से लिख लेना ही है। क्लियर है? अब क्या है इसका आंसर कि जब किसी कुंडलिया और चुंबक के बीच, मतलब एक कुंडली है और क्या है, एक चुंबक के बीच क्या होता है, सापेक्ष गति होती है। मतलब दोनों के बीच, किस किस के बीच, दो चीजें याद रखना, क्या, एक तो चुंबक और एक कुंडली, दोनों चीजें जब सापेक्ष गति होती ना इनके दोनों के बीच में, तो क्या होता है, तो कुंडली में विद्युत धारा उत्पन्न हो जाती, मतलब विद्युत आ जाता है और विद्युत धारा जो है ना वो क्या करती है, विद्युत धारा उत्पन्न हो जाती है। क्लियर है? यहाँ तक सभी को समझ में आ गया होगा। दो बातें यहाँ से बस ध्यान रखनी है, क्या है, जब किसी कुंडली और चुंबक के बीच क्या होती है, सापेक्ष गति होती है, तो कुंडली में क्या होता है, विद्युत धारा उत्पन्न हो जाती है। दोनों ही सापेक्ष गति में आ जाएगी, मतलब दोनों ही एक सीध में आ जाएगी। तो जो हमारी कुंडली रहेगी ना, ये आप कुंडली मान लो, तो इसमें क्या रहेगा, कुंडली में विद्युत धारा क्या होती है, उत्पन्न होने लगती है। इस इस परिघटना को विद्युत चुम्बकीय प्रेरण कहते हैं। मतलब ये घटना होती ना, इसी को क्या कहते हैं, विद्युत चुम्बकीय प्रेरण। क्लियर, ये समझ में आ चुका होगा। इस तरह से आपको समझाऊंगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कब आपको याद हो गया। क्लियर है? पूरा डेफिनेशन आपने याद कर लिया अब। क्लियर है? और इस प्रकार उत्पन्न विद्युत धारा को प्रेरित विद्युत धारा कहते हैं। दो क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। क्लियर है क्या है, तो जब किसी कुंडली और क्या है, चुंबक के सापेक्ष गति होती है ना, तो इसमें क्या होता है, कुंडली में, ये आपकी कुंडली, इसमें क्या होती है, विद्युत धारा उत्पन्न होती है। इस परिघटना को ही क्या कहते हैं, विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। क्लियर है? और इस प्रकार उत्पन्न विद्युत धारा को, जो इसमें उत्पन्न धारा, मतलब जिसमें जो आई लाइट को क्या कहते हैं, प्रेरित विद्युत धारा कहते हैं। क्लियर है? अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए साथियों, ये देख सकते हो। तो अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। मिलते हैं इसके अगले वीडियो में, जब तक के लिए अच्छे से मेहनत करते रहिएगा साथियों। अब परीक्षा आपकी बहुत ही नज़दीक आ चुकी है, अब आपको याद करने में जुड़ जाना चाहिए और अच्छे से मेहनत करके इस बार अच्छे से परसेंट बनानी है। क्लियर साथियों? फिर बोल रहा हूँ, किसी सब्जेक्ट में दिक्कत हो कमेंट कीजिए, आंसर हमारे द्वारा आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। क्लियर है?